तो hello and welcome back to my another video. उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। मैंने एक Instagram पे मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें लड़के का वीज़ा आया था, आ, Malta का work visa जिसमें आया हुआ था। और जो work visa था वो था रूम अटेंडेंट हाउसकीपिंग। और तो वीज़ा लड़के को कैसे Mila, ऑनलाइन अप्लाई किया था, तो सारी वीडियो है डिटेल से। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and follow me on Instagram kamal kunwar two thousand nine. आप मुझे जो भी आपकी जो क्वेरीज हैं आप मुझे मैसेज कर सकते हो। तो प्लीज़ अवॉइड करना वॉइस मैसेज को, टेक्स्ट किया करो ताकि मुझे भी बहुत ईजी रहे आपको रिप्लाई करने में। तो सबसे पहले तो <clears throat> जो लड़का है Qatar में काम कर रहा था, कोलकाता का लड़का है, West Bengal, and he is working in Qatar, Doha में काम कर रहा था। और मैंने एक एक जो जो चीज़ पूछा कि जॉब कैसे Mila, सारी चीज़ें मुझे उस बंदे ने आ, मुझे लिख के मुझे व्हाट्सएप की हुई है ताकि मुझे बहुत ईजी रहेगा आपको एक एक चीज़ डिट्टो बताने के लिए। और सबसे पहले तो अप्लाई जब किया था, जॉब कैसे Mila, तो कह रहा था कि यहाँ पे एजेंट तो बहुत हैं लेकिन बिलीव नहीं था किसी पे कि हाँ भी, क्योंकि वहाँ पे पहले भी ऐसे फ्रॉड हो चुका है कि अप्लाई कर दिया है और बाद में फिर आपका आएगा नहीं, ऐसा वैसा है ना, ये चीज़ें बहुत आ रही थी। जिस वजह से लड़के ने फिर क्या किया, खुद से अप्लाई करना शुरू किया और लड़कों वीडियो वगैरह देख के कि कैसे होता है। तो रूम अटेंड का ही काम कर रहा था, हाउसकीपिंग का ही काम कर रहा था दोहा में। तो फिर सितंबर अक्टूबर के मंथ में बंदे ने अप्लाई किया और दो हज़ार तेईस में। उसके बाद नौ नवंबर दो हज़ार तेईस को ईमेल आता है उसका अप्लाई। तो जैसे आ, कर सितंबर और अक्टूबर के महीने से डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज़ को सीवी सेंड कर रहा था बंदा। तो एक कंपनी से उसको ईमेल आता है नाइन नवंबर दो हज़ार तेईस को, ईमेल इंटरव्यू कि हम आपकी इंटरव्यू लेंगे। रूम अटेंडेंट हाउसकीपिंग काम क्या होता है दोस्तों, जितने भी होटल्स होते हैं फोर स्टार फाइव स्टार, इसमें रूम अटेंडेंट का काम होता है हाउसकीपिंग, मतलब जो बंदा रह रहा होता है किसी भी अपार्टमेंट के अंदर, ठीक है। तो जैसे वो अभी अंदर रह रहा है तो जैसे वो बाहर चले जाता है किसी काम की वजह से, एक घंटा दो घंटा आना, तो उसकी गैर हाजिरी में जाके क्लीनिंग करना, रूम की सफाई करना है ना, उसे कहते हैं हाउसकीपिंग रूम अटेंडेंट, ठीक है। तो ये काम है। तो इस काम के लिए बंदे ने अप्लाई किया था। इस काम का बंदे को एक्सपीरियंस था Qatar में, दोहा में। और <clears throat> उसके बाद ईमेल का इंटरव्यू, ईमेल आती है जब नौ नवंबर को कि आपकी हम इंटरव्यू लेंगे। और इंटरव्यू कब हुई, सेवनटीन नवंबर को मैनेजर ने इंटरव्यू ली। जो जो पूछा सब कुछ प्रॉपर तरीके से दे दिया जवाब, क्योंकि बंदे को एक्सपीरियंस था क्या काम करता है, क्या करते हैं, कैसे क्या होता है। तो उसके बाद इक्कीस नवंबर को ऑफ़र लेटर बंदे को मिलता है, ठीक है जी। उसके बाद <clears throat> चौदह दिसंबर को फिर वो सिंगल परमिट के लिए अप्लाई कर देते हैं। Then सत्रह दिसंबर को फिर जो मनी होता है टू एटी यूरो का, उसके पास लिंक आता है। उस समय टू एटी यूरो था, अब आपको पता ही है अभी नए साल के बाद तीन सौ यूरो हो चुका है अब माल्टा आइडेंटिटी की जो फीस है। तो सत्रह दिसंबर को फिर बंदे ने पेमेंट कर दी, तो फिर वही टू एटी यूरो। उसके बाद चौबीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को अप्रूवल लेटर आता है, ऑलमोस्ट एक महीने बाद, एक महीना छः दिन लिखा हुआ बंदे ने, मतलब एक एक चीज़ बंदे को याद है कैसे क्या किया था, कितने दिन को क्या हुआ है ना। एक महीने छः दिन के बाद प्रिंसिपल अप्रूवल लेटर आ जाता है। उसके बाद एक फरवरी दो हज़ार चौबीस, ठीक है, फर्स्ट फरवरी को जो एम्प्लॉयर होता है सारे डॉक्यूमेंट भेजता है, ठीक है। डॉक्यूमेंट में होता क्या है, कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट लेटर होता है, इनविटेशन लेटर होता है और अकोमोडेशन का जो प्रूफ होता है वो होता है, ठीक है, कि बंदा कहाँ रहेगा, ये सारा डॉक्यूमेंट। अप्रूवल लेटर कंपनी से मंगवाने की ज़रूरत होती नहीं है, अप्रूवल लेटर ऑलरेडी आपकी ईमेल में आई होती है। तो फिर ये सारा कुछ हो गया। <clears throat> और एक फरवरी को डॉक्यूमेंट जब बंदे को हाथ में आ गए सारे के सारे, then thirteen फरवरी को अपॉइंटमेंट बुक किया, ठीक है। थर्टीन फेब को अपॉइंटमेंट बुक हो गया पंद्रह फरवरी का। So after two days appointment हो गया। Then छः और क्या कहते हैं ये उन्नीस को इंटरव्यू हुई, ठीक है। उन्नीस को जो इंटरव्यू हुई है वी एफ एस में बुलाते हैं दोस्तों। अब आपको पता होगा, अगर आपने दिल्ली में भी, इंडिया में भी, किसी भी जगह में या, या नेपाल में कहीं भी अगर आपने सबमिशन किया होगा तो आजकल इंटरव्यू का सिलसिला शुरू हो चुका है। वीडियो कॉल पे भी बात नहीं कर रहे हैं, वो फेस टू फेस इंटरव्यू लेते हैं, बंदे की बॉडी लैंग्वेज वगैरह। इंटरेस्टिंग बात क्या है कि जो इंटरव्यू में इंटरव्यूअर जो था वो आई कॉन्टैक्ट करके बंदे से बात नहीं कर रहा था, वो अपने लैपटॉप पे बिजी था, ठीक है, लैपटॉप पे बिजी था। और क्वेश्चन क्या पूछा गया, how did you find this job, सबसे पहले उसको ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो फिर बंदे ने बताया जैसे जैसे हुआ था ऑनलाइन जिसने अप्लाई किया था। और उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन पूछा गया, the salary क्या है आपकी, सैलरी कितनी है आपकी, ये पूछा गया। और अकोमोडेशन का प्रूफ पूछा गया कि आपका अकोमोडेशन कहाँ है माल्टा में। तो दोस्तों आपको अकोमोडेशन का पूछना पता होना चाहिए कि आप माल्टा में आके कहाँ रहने वाले हो। तो जो अकोमोडेशन का क्वेश्चन है ये तीन बार पूछा है बंदे से घुमा फिरा के, मतलब आई कांटेक्ट बहुत कम कर रहा है बंदा जो इंटरव्यूअर है, अपने लैपटॉप पे बिजी है, बस उसके मुंह में जो भी क्वेश्चन आ रहा है उसके सामने। ऐसा भी नहीं है दोस्तों कि आ, आपका जो अकोमोडेशन प्रूफ है वो पड़ा होगा, है ना, वो पता नहीं अपने ही काम में मगन है और बस आपको बस उलझाने के लिए कोई भी चीज़ लगा लो, है ना, बस वो आपसे ऐसे पूछ रहा है। और उसके बाद कंपनी का एड्रेस कहाँ है और कंपनी का मोबाइल नंबर। देखो मोबाइल नंबर हर कंपनी का बंदे को याद रहता नहीं है, वो मैं भी मानता हूँ कि कंपनी का नंबर और ईमेल आईडी वगैरह ये चीज़ें बंदा याद नहीं रख पाता है। हाँ, आपको एम्प्लॉयर का नाम याद रहेगा कि भाई फलाना बंदा है और कंपनी का एड्रेस कहाँ है, ये भी बंदे को पता होना चाहिए, लेकिन मोबाइल नंबर बहुत कम याद रहता है। तो बंदे से मोबाइल नंबर भी पूछा गया, तो फिर उन्होंने फिर एच आर का जो कंपनी का नंबर था वो दे दिया था, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि वो पूरा वेरीफाई करेंगे कि यही नंबर है, बस आपने बस रुकना नहीं है, बस धड़ाधड़ है जो बस बोल देना है बस। तो बंदे ने बोला, तो उसके बाद फिर पाँच मिनट की इंटरव्यू हुई थी, तो फिर उसको जाने दे दिया। Okay thank you so much बोला, फिर वो आ गया। तो इंटरव्यू उन्नीस तारीख को हुई थी, उन्नीस फरवरी को इंटरव्यू हुई थी और छब्बीस फरवरी को पासपोर्ट आ गया था। पासपोर्ट मतलब वी एफ एस सेंटर में जाके बंदे ने पासपोर्ट अपना कलेक्शन किया। तो दोस्तों खर्चा कितना हुआ इस पर, ठीक है, ये सारी चीज़ें मेन चीज़ें हैं। बंदे का पैसा मैं कह सकता हूँ कि ना के बराबर लगा है। टू एट्टी यूरो सिर्फ जो ऑनलाइन जो फ़ीस होती है, ठीक है, जो माल्टा आइडेंटिटी की जो फ़ीस थी टू एट्टी यूरो वो पी पे की है सिर्फ और सिर्फ। उसके अलावा जो वीज़ा एप्लीकेशन जो फॉर्म होता है, जो एम्बेसी जो वी एफ एस सेंटर में जो देना होता है, सिर्फ और सिर्फ वही दिए हैं। जो भी अंदर लगते हुए इंडिया में पता ही है आपको पंद्रह हज़ार मोटा मोटा लगता है, बस वो दिया है और कुछ भी नहीं दिया बंदे ने पैसा, ठीक है, सारा का सारा। और जो एप्लीकेशन जो फॉर्म कैसे फिलअप करते हैं वो मैंने सारा का सारा भेज दिया था उसको मैंने, तो फिर उसने बस वो कॉपी पेस्ट कर लिया, अपनी डिटेल्स वगैरह डाल ली। इंश्योरेंस के लिए मैंने रिकमेंड किया था बजाज का लेने के लिए, ठीक है, और टिकट के लिए मैंने बताया था डमी टिकट ले लेना, ठीक है, कब से टिकट लेनी है, सबमिशन जिस दिन होगी उससे एक महीने बाद की टिकट लेनी, ये सारी चीज़ें मैंने इसको पूरी कवर अप की थी मैंने। तो बंदे ने वही डिटो किया, तो ऐसे बंदे को जॉब मिल गया। <clears throat> तो वही है, मैं जैसे बता रहा था कि मैं दो चार लड़कों को मैंने ये बोला भी हुआ है कंपनी को, जैसे डिलीवरी कंपनीज़ के मैंने नाम भी बता रखे हुए हैं उनको कि दोस्त आप ये कर सकते हो कि एक सीवी बना लो, यूरोपियन सीवी, अच्छा सब सीवी बना लो। Then CV बनाने के बाद जितने भी मैंने आपको कंपनी से बताई हैं उस कंपनी में आप सीवी अपनी सेंड कर दो, क्योंकि वो सारे के सारे वो क्या करते होते हैं कि वो एजेंट के थ्रू ही बंदे हायर करते होते हैं, जो अपने होम कंट्री में जो एजेंट्स वगैरह होते हैं। अगर आपकी अगर आप सीवी उनको भेजते हो, अगर आपसे उनकी अगर डायरेक्ट बात हो जाए, ठीक है, सीवी के थ्रू, उसके बाद अगर आप ही से वो पैसे का लेन देन कर ले तो मच बेटर है। तो मतलब इन जो एजेंट है उसकी हेल्प भी नहीं लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और जो एजेंट को देने का जो खर्चा है वो कम हो जाएगा, वो आप डायरेक्ट कंपनी को पे कर दो, ठीक है। जो कंपनी आपको बताई है वो ए वन कंपनीज़ हैं, ये ऐसा भी नहीं है कि पैसा आपका खा के भाग जाएंगे, ऐसा भी नहीं होने वाला, ठीक है। कंपनी अगर आपसे पच्चीस सौ यूरो या तीन हज़ार यूरो भी अगर आपसे मांगती है तो फिर वेल एंड गुड है, ठीक है। इससे क्या होगा कि एजेंट का बीच में लेना देना होगा नहीं, क्योंकि एजेंट भी तो अपनी फ़ीस रखता है, उसके बाद वो कंपनी को पे करता है जो भी माल्टा में होती है। तो दोस्तों ऐसे है सिस्टम। तो अगर आप ऑनलाइन जॉब अप्लाई करते हो अगर, लेकिन आपके पास किसी न किसी काम का एक्सपीरियंस है तो आपको भी जॉब मिल सकती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों, शेयर कर देना, लाइक कर देना अपने दोस्तों में। Thank you so much.